तो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel best budget tours. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं भारत की ऑरेंज सिटी बोले जाने वाले नागपुर के बारे में। दोस्तों, नागपुर पुराने और नए का एक आकर्षण मिश्रण है। भारत में नागपुर ऑरेंज सिटी या नारंगी नगर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, क्योंकि यहाँ उगाए जाने वाले संतरों का एक व्यापार केंद्र है। मुंबई और पुणे के बाद महाराष्ट्र का तीसरा सबसे बड़ा शहर है। दोस्तों, पूर्व में नागपुर भोंसले शासकों की राजधानी भी थी और अब विदर्भ क्षेत्र का केंद्र बिंदु है। दोस्तों, नागपुर शहर का नाम नाग नदी के नाम पर पड़ा है। नागपुर के शहरी डाक टिकट पर अभी भी एक सांप की छवि बनी हुई है। यह शहर 310 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। दोस्तों, नागपुर नवागांव राष्ट्रीय उद्यान और ताड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व का शुरुआती बिंदु है, जहां महाराष्ट्र के इस पूर्वी भाग में वन जीवन के प्रति उत्साही लोगों का तांता लगा रहता है। नागपुर में देखे जाने वाले कुछ दर्शनीय स्थल। केंद्रीय संग्रहालय महाराष्ट्र के सबसे प्रसिद्ध संग्रहालयों में इस संग्रहालय में पुरातत्व, कला, प्राकृतिक इतिहास और भूविज्ञान से संबंधित नमूनों का खजाना निहित है। यह सोमवार को छोड़कर सभी दिन खुला रहता है। दोस्तों, अंबाझरी झील और गार्डन शहर के पश्चिमी हिस्से में स्थित यह झील अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। चारों ओर से खूबसूरत बगीचों से घिरी इस झील में नौकायन का आनंद लिया जा सकता है। झील के संगीतमय फव्वारे इस झील की सुंदरता में चार चाँद लगा देते हैं। दोस्तों, झील के साथ ही एक बेहद खूबसूरत बगीचा भी है, जिसे नागपुर के सबसे सुंदर स्थलों में शामिल किया गया है। दोस्तों, पोदारेश्वर राम मंदिर। दोस्तों, इस मंदिर का निर्माण राजस्थान के पोद्दार परिवार के श्री जमुनाधर पोद्दार ने सन 1923 ई में करवाया था। दोस्तों, मंदिर में भगवान राम और शिव की प्रतिमाएँ स्थापित है। सफ़ेद संगमरमर और लाल बलुआ पत्थर से बने इस मंदिर में खूबसूरत नक्काशी की गई है। रामनवमी को होने वाली राम जन्मोत्सव शोभा यात्रा के दौरान यहाँ बड़ी संख्या में श्रद्धालु एकत्रित होते हैं। दोस्तों, सीताबुल्दी फोर्ट। सीताबुल्दी फोर्ट नागपुर शहर में एक महत्वपूर्ण स्मारक है। यह भारतीय इतिहास में एक ऐतिहासिक मील के पत्थर के रूप में भी विद्यमान है। दोस्तों, यह किला ट्विन पहाड़ों के बीच में स्थित है। एक ब्रिटिश अधिकारी ने इस किले को सन अठारह सौ सत्तावन में सिपाही विद्रोह होने के आसपास ही बनवाया था। यह किला उन शहीदों की याद को संजोए हुए है जो इस विद्रोह में अपना जीवन खो बैठे थे। दोस्तों, टिकड़ी गणेश मंदिर, नागपुर का गणेश टेकड़ी मंदिर सन एक सौ पिचहत्तर साल पुराना है। दोस्तों, हर साल यहाँ गणेश चतुर्थी पर विशेष पूजा का आयोजन किया जाता है, जिसमें शामिल होने के लिए देश भर में भक्त आते हैं। दोस्तों, मान्यता है कि यहाँ आने वालों की मुराद गणपति ज़रूर सुनते हैं। दोस्तों, दीक्षा भूमि पश्चिमी नागपुर में रामदास पीठ के निकट दीक्षा भूमि स्थित है। इसी स्थान पर 14 अक्टूबर सन 1956 को भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म अपनाया था। तब से यह स्थान बौद्ध तीर्थ स्थल के तौर पर जाना जाता है। इस स्थान पर एक मेमोरियल भी बना हुआ है। सांची के स्तूप जैसी एक शानदार इमारत का यहाँ निर्माण किया गया है। इस इमारत के प्रत्येक खंड में एक साथ पाँच हज़ार भिक्षु ठहर सकते हैं। अदाशा, यह नागपुर का एक छोटा सा गांव है जो नागपुर से 27 किलोमीटर की दूरी पर है। यह हिंदू धर्म का एक बड़ा केंद्र है जो पौष के महीने में तीर्थ यात्रियों को आकर्षित करता है। यहाँ अनेक प्राचीन और शानदार मंदिर देखे जा सकते हैं। यहाँ के गणपति मंदिर में भगवान गणेश की एकल शिलाखंड से बनी प्रतिमा स्थापित है। अदाशा के समीप ही एक पहाड़ी में तीन लिंगों वाला भगवान शिव को समर्पित मंदिर बना हुआ है। माना जाता है कि इस मंदिर के लिंग अपने आप भूमि से निकले थे। रामटेक, नागपुर से रामटेक 48 किलोमीटर की दूरी पर है। कहा जाता है कि यहाँ भगवान राम और उनकी पत्नी सीता के पवित्र चरणों का स्पर्श हुआ था। यहाँ की पहाड़ी के शिखर पर भगवान राम का मंदिर बना हुआ है, जो लगभग 600 साल पुराना माना जाता है। दोस्तों, रामनवमी पर्व यहाँ बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। संस्कृत कवि कालिदास के मेघदूतम में इस स्थान को रामगिरी कहा गया है। दोस्तों, इसी स्थान पर उन्होंने मेघदूतम की रचना की थी। दोस्तों, पहाड़ी पर कालिदास का समर्पित एक स्मारक भी बना हुआ है। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि यहाँ कैसे पहुँचा जाए। दोस्तों, नागपुर भारत के सभी प्रमुख शहरों से सड़क, रेल व हवाई यात्रा से जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं व वीडियो को लाइक और।